नमस्कार दोस्तों, चलिए जानते हैं कैसे आप इजी स्टेप्स में PSE की प्रोसेस कंप्लीट कर सकते हैं। PSE यानी photo similar entries, एक जैसी फोटो वाली एंट्रीज की रिपोर्ट करना होता है। तो देखिए, इसमें दो तरीके के केस आपको देखने को मिलेंगे। हो सकता है दो एंट्रीज आपके ही पार्ट की हों, आपकी ही एसी की हों, दोनों मतदाता अलग-अलग भी हो सकते हैं, हो सकता है उनकी फ़ोटोज़ मैच होती हों। दूसरा केस है कि एक मतदाता आपके पार्ट का हो, एक मतदाता दूसरे पार्ट का हो और दोनों आपकी ही असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी से बिलोंग करते हों। तो दोनों केस अगर हैं तो कैसे आप इसे रिपोर्ट करेंगे। blo app के अंदर आप PSE का जो सेक्शन है उसे सेलेक्ट कीजिए। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ आपको तीन ऑप्शन दिखाई देते हैं। PSE आइडेंटिफाइड, जहाँ हम चेक कर सकते हैं कि हमारी कौन-कौन सी PSE हैं। फिर उसे रिपोर्ट करने के लिए हम चेकलिस्ट सबमिशन में जाते हैं। ओके, सो पहले PSE आइडेंटिफाइड को सेलेक्ट करके चेक करते हैं कि हमारी स्क्रीन में blo app में क्या-क्या दिखाई देता है। PSE आइडेंटिफाइड सेलेक्ट करते ही आपको दो सेक्शन दिखाई देंगे, PSE within part, PSE across part. दोनों में आपको लिस्ट दिखाई देगी आपके पार्ट की और दूसरे किसी पार्ट की है तो वो भी। तो आपको जिस भी चेकलिस्ट को देखना हो आप उस रिकॉर्ड को सेलेक्ट करेंगे। जैसे ही आप सेलेक्ट करेंगे आपके सामने पूरी चेकलिस्ट ओपन हो जाएगी जिसमें दो हिस्से होंगे। अगर एक डिटेल आपके पार्ट की है और एक डिटेल दूसरे किसी पार्ट की है तो क्या होगा, आपके पार्ट की जो रिकॉर्ड है वो हल्के नीले कलर में दिखाई देगा और नीचे जो सफ़ेद कलर में है वो दूसरे पार्ट में होगा। वैसे आप इसमें एड्रेस, एसी और पार्ट नंबर का जो सेक्शन है वहाँ आप चेक कर सकते हैं कि ये जो मतदाता का रिकॉर्ड है वो कौन से पार्ट का है। ओके, सो आप PSE की चेकलिस्ट को अच्छे से देख सकते हैं यहाँ पे PSE आइडेंटिफाइड में। जब आपको इसे प्रोसेस करना हो तो आप क्या करेंगे, चेकलिस्ट सबमिशन को सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपके सामने दो सेक्शन ओपन होते हैं, एक तो चेकलिस्ट जो पेंडिंग है और दूसरा आपने जो कंप्लीट कर दी है। पेंडिंग वाली लिस्ट में आपको पेंडिंग दिखाई देगी, कंप्लीटेड में जिनकी आपने वेरिफिकेशन कर दिया है वो दिखाई देगी। ओके, तो इसे प्रोसेस करने के लिए आप सिंपली किसी भी एक रिकॉर्ड को सेलेक्ट करेंगे, जैसे सीरियल नंबर वन सेलेक्ट करने के बाद इस टाइप से आपको पूरी लिस्ट ओपन हो जाएगी। ओके, तो इसमें से आपको चेक कर लेना है दोनों की फ़ोटो, एड्रेस, डिटेल, क्या मतदाता डबल है या उसकी फ़ोटो में कोई मिस्टेक है, पूरी डिटेल्स बीएलओ अच्छे से चेक करेंगे। चेक करने के बाद क्या करेंगे, इसमें से एक रिकॉर्ड जिसका आपको रिपोर्ट करना है उसे सेलेक्ट करेंगे। जैसे हम रिकॉर्ड वन को सेलेक्ट करते हैं, जैसे ही आप रिकॉर्ड वन को सेलेक्ट करेंगे आपके सामने पूरे रिकॉर्ड की डिटेल ओपन हो जाएगी, जिसमें उसका पहचान पत्र संख्या, डिटेल, सारा एड्रेस, फोटो, सब कुछ। अब यहाँ सबसे पहले आपको जो सेक्शन दिखाई देगा वो है upload response of format A. इसे जैसे हमने DSE में जाना था, आप चूज फाइल क्लिक करके format a upload कर सकते हैं और उसके ठीक नीचे रिमार्क, रिमार्क का सेक्शन भी है। तो अगर format a जो नोटिस के रूप में दिया गया है किसी PSE के मतदाता को, तो ही आपको अपलोड करना है, अदरवाइज अपलोड नहीं करना है। रिमार्क जो है वो स्टार मार्क लगा हुआ है, तो रिमार्क आपको ज़रूर कंप्लीट करना है। तो format a कैसा होता है वो आपको पता है। इसमें दो हिस्से होते हैं, वन और टू, दोनों में मतदाता की पूरी डिटेल होती है। जो रिकॉर्ड ठीक है उसके ऊपर नीला टिक किया जाता है और पूरा जो फॉर्मेट आपके ऑफिस से जो सेंड हुए हैं मतदाता को, वो बीएलओ चेक कर सकते हैं कि कैसे होते हैं। मैंने आपको सैंपल के तौर पे यहाँ दिखा दिया है। ये जो फॉर्मेट है, चूज फाइल पे क्लिक करके आप अटैच कर सकते हैं और रिमार्क में आप रिमार्क लिख सकते हैं कि मतदाता ओरिजिनल है या डुप्लीकेट है, वो रिमार्क आप यहाँ लिख सकते हैं। अब रिमार्क डालते हैं, उसके ठीक नीचे आपको एक्शन का बटन मिलता है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है जहां हमारे बीएलओ साथी कंफ्यूज होते हैं, तो कंफ्यूजन ना हो इसलिए मैंने सभी को एक ही स्क्रीन में ले लिया है। देखिए, सबसे पहला ऑप्शन है ओरिजिनल। अगर आप ओरिजिनल सेलेक्ट करते हैं तो नीचे देखिए आप केवल सबमिट बटन आपको दिखाई देगा और आपको रिमार्क डालना है ओरिजिनल और इसे सबमिट कर देना है, आपकी चेकलिस्ट सबमिट हो जाएगी। दूसरा केस है कि आप ओरिजिनल सेलेक्ट ना करके एएसडी के ऑप्शन को सेलेक्ट करें। एएसडी का मतलब है कि मतदाता आपके पार्ट में अब नहीं रहता, उसका रीज़न हो सकता है कि डेथ हो चुकी है, हो सकता है वो परमानेंट शिफ्ट हो चुके हैं। तो एएसडी अगर आप सेलेक्ट करते हैं तो उस केस में फॉर्म सात भरा जाएगा। ओके, तो एएसडी अगर सेलेक्ट करते हैं तो फॉर्म सात उसका आवश्यक रूप से भरा जाएगा। आप सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट करके उसमें नीचे दो ऑप्शन और दिखाई देंगे आपको, लिस्ट ओपन हो जाएगी जैसे ही सेलेक्ट करेंगे, डेथ या एब्सेंट, एब्सेंट परमानेंट शिफ्टेड। तो आपको डेथ, एब्सेंट परमानेंट शिफ्टेड में से किसी भी एक को सेलेक्ट कर लेना है और फिर आपको रिमार्क डाल देना है, जो भी रिमार्क हो, जैसे एब्सेंट, परमानेंटली शिफ्टेड, जो रिमार्क आपको डालना है वो रिमार्क डाल के आप जनरेट फॉर्म सात के ऊपर क्लिक करेंगे। तीसरा केस है, मतदाता ओरिजिनल है लेकिन उसकी फ़ोटो गलत है। ओके, मतदाता तो ठीक है लेकिन इस चेकलिस्ट में जो आई है वो फ़ोटो गलत है, किसी और मतदाता के साथ मैच हो रही है या फ़ोटो सेम है, तो उस केस में क्या करेंगे आप, ना ही तो उसे ओरिजिनल करेंगे ना ही उसे एएसडी करेंगे। हम जो लास्ट ऑप्शन है पीएन ब्रैकेट में फोटोग्राफ नोट मैचिंग, उसको सेलेक्ट करेंगे और उसका नवीनतम जो फोटो है वो चूज फाइल पे क्लिक करके अटैच कर देंगे।
इस केस में आप नीचे देखेंगे कि आपको फॉर्म आठ अप्लाई करना होता है, यानी फॉर्म आठ भरना होता है, क्योंकि इसी से फ़ोटो ठीक होगी। अब रिमार्क में आप अपना रिमार्क टाइप करेंगे कि फ़ोटो चेंज है या क्या पूरी बात है, वो आप रिमार्क में लिख सकते हैं। फिर आप प्रीव्यू आठ पे क्लिक करेंगे और आपको पूछा जाएगा do you want to fill form आठ, तो आपको येस करके ओके कर देना है। फॉर्म आठ को यहाँ से हम येस करके सबमिट कर देंगे। अगर यहाँ आपको रेफरेंस नंबर दिखाई देता है तो आपको फॉर्म दोबारा से अप्लाई नहीं करना। अगर रेफरेंस नंबर यहाँ दिखाई नहीं देता है तो आप फॉर्म आठ अलग से अप्लाई करेंगे। तीनों केस में किसी भी अगर आप सबमिट करते हैं या फिर आप जनरेट फॉर्म सात पे क्लिक करते हैं या प्रीव्यू फॉर्म आठ, इनमें किसी से भी क्लिक करेंगे तो आपको सक्सेसफुली सबमिटेड का मैसेज मिल जाएगा। तो इस तरीके से हमने जो पहला रिकॉर्ड था उसकी रिपोर्ट कर दी। अब आता है चेकलिस्ट का दूसरा रिकॉर्ड। हमें दूसरे रिकॉर्ड को भी रिपोर्ट करना है, तो हम सेकंड रिकॉर्ड को सेलेक्ट करेंगे। इसमें जो चेकलिस्ट दिखाई देती है उसका जो फॉर्मेट है वो थोड़ा सा अलग है एक्शन का। ऊपर डिटेल पूरी दिखाई देगी आपको, नीचे एक्शन बटन में, एक्शन बटन में क्या है आपको नो इन्फॉर्मेशन, डुप्लीकेट और रिमार्क, ये तीन चीज़ें फिल करनी होती है। अगर मतदाता आपके पार्ट का नहीं है, कहीं और का है, आपको नहीं पता कि ये कौन मतदाता है, तो आप नो इन्फॉर्मेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपके पार्ट का मतदाता और उसका नाम कहीं और भी ऐड है तो वहाँ से जो अगर वो डिलीट करवाना चाहता है तो आप उसे डुप्लीकेट सेलेक्ट कर देंगे और रिमार्क में डाल देंगे कि ये जो रिकॉर्ड है वो डुप्लीकेट है। सिंपल रिमार्क डालने के बाद आपको केवल सबमिट करना है। सबमिट क्लिक करते ही आपको सक्सेसफुली सबमिटेड का मैसेज मिल जाएगा। तो इस तरीके से दोनों रिकॉर्ड जो है वो आप PSE के अंदर रिपोर्ट कर देंगे। तो दोस्तों आशा करते हैं इस वीडियो से आपको कुछ अच्छी इन्फॉर्मेशन मिली होगी, कुछ हेल्प हुई होगी। अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ इसे लाइक करिए और दूसरे बीएलओ साथियों के साथ शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, देखते रहें आपका अपना फेवरेट चैनल। Bye bye.